हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप इस चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो आपको लाल कलर का बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा। और दोस्तों ये इंडियन पेनी स्टॉक आपको एक अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। डेफिनेटली आपको इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए। दो सबसे बड़े कारण बता देता हूँ इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में रखने का। पहला कारण दोस्तों ये है, कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल कंपनी है, फिर भी स्टॉक 48 पैसे और 50 पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। जी हाँ, 48 पैसे का इसने लो लगाया और हाई इसका 65 था और ये एक debt free कंपनी है। दूसरा सबसे बिगेस्ट रीजन ये है, लेकिन फिर भी ये स्टॉक हमें इतने सस्ते में मिल रहा है। डेफिनेटली आपको स्टॉक को बाय करके चलना चाहिए, किसी भी कंडीशन में आपको स्टॉक को बाय करके चलना चाहिए, अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहिए। तो भाई वीडियो को अंत तक देख के जाना, कुछ ना कुछ सीखने को मिल सकता है। और दो डेफिनेटली इस पेनी स्टॉक को आपको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहिए, आपको एक अच्छी रिटर्न दे के जा सकता है। मैंने भी इस पेनी स्टॉक को अभी तक बाय नहीं किया है, शायद आज रात को या कल सुबह मॉर्निंग में बिड डाल के छोड़ दूंगा। अगर आता है तो बढ़िया, नहीं आता तो देखेंगे फिर, अगर बाद में फ्यूचर में कभी मिलता है तो डेफिनेटली बाय करके चलूँगा। और दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन मुझे आते हैं, सर आपके पेनी स्टॉक तो बाय नहीं हो पाते। दोस्तों एक बात बोलना चाहूँगा, देखो यार पेनी स्टॉक को बाय करने के लिए आपको चाहिए होते हैं एफर्ट्स, एफर्ट डालने पड़ते हैं। अगर आपने एक दिन एफर्ट डाल के छोड़ दिया तो आपका कुछ नहीं होने वाला। जो पेनी स्टॉक मैं आपको देता हूँ, कभी कभार वो पेनी स्टॉक लोअर सर्किट में भी जाते हैं, तो आपको लोअर सर्किट का फ़ायदा उठाना है। लोअर सर्किट में स्टॉक आपको आसानी से मिल जाता है, ठीक है। तो आपको एक हैक दे रहा हूँ जो पेनी स्टॉक मैं आपको देता हूँ। अगर मैंने आज को आज आपको रिकमेंड किया तो उसको कम से कम पाँच छः दिन तक अपने रडार में रखो और देखो जब स्टॉक आपको नीचे मिलता है सस्ते में तो उसको बाय कर लो। ऐसे बहुत सारे स्टॉक है, आपको एग्जांपल देता हूँ pmcfin का। वो स्टॉक जो मैंने आपको चौथी पैसे में दिया था, वहाँ से वो पहले सत्तर पैसे गया, फिर सत्तर पैसे के बाद दोबारा से पैंतालीस पैसे और चवालीस पैसे आया था, तो वहाँ पर आपको एक मौका मिला था, ठीक है। तो ये तरीके आपको अपनाने होते हैं पेनी स्टॉक्स में, राइट। अब आपके मुंह पे तो कोई परोसने वाला नहीं है कि भाई आप ये पेनी स्टॉक बाय कर लो तो आपको अच्छा पैसा बन जाएगा। थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी, थोड़ा बुरा लग सकता है, लेकिन भाई ये सच्चाई है, ठीक है भाई। दोस्तों अब मैं बढ़ता हूँ स्टॉक के नाम की तरफ। स्टॉक कंपनी क्या काम करती है और किस वैल्यूएशन में स्टॉक हमें मिल रहा है और हमें किस प्राइस के टारगेट के लिए वेट करना चाहिए। दोस्तों जिस penny stock to buy today की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम है green crest financial services limited. जी हाँ, नाम से आपको पता चल रहा होगा ये फाइनेंसिंग सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है और ये स्टॉक आपका बीएसई में लिस्टेड कंपनी है, ठीक है। और मार्केट कैप दोस्तों आप देख सकते हो, मार्केट कैप 19 करोड़ का मार्केट कैप है कंपनी का और करंट प्राइस चल रहा है तिरपन पैसे के आसपास और हाई लो का चल रहा है 71 पैसे और 41 पैसे के आसपास। और दोस्तों बोलना चाहूँगा सेवेंटी वन पैसे इसका एक रजिस्टेंस एरिया है, जैसे इसके ऊपर ये सस्टेन करता है हमें एक बड़े टारगेट इसमें देखने को मिल सकते हैं। तो आप वीडियो अंत देख के जाना, डेफिनेटली आपको कुछ सीखने को मिलेगा। और लास्ट में एक चार्ट पैटर्न शेयर करूँगा इसी स्टॉक का, तो उसको पक्का देख के जाना कि इसके टारगेट क्या है। स्टॉक का जो बुक वैल्यू है अपने बुक से काफ़ी सस्ते में स्टॉक अभी आपको मिल रहा है, मतलब अंडर वैल्यूड स्टॉक है ये। जी हाँ, तो अगर आप ऐसा पेनी स्टॉक ढूंढ रहे हो जो डेट फ्री हो तो डेफिनेटली ये एक डेट फ्री पेनी स्टॉक है जो आपको एक अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। देख सकते हो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है और कंपनी अपनी बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड करा, जैसे मैंने आपको बताया। दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर आपको राइट साइड में देखने को मिल सकता है कंपनी लगातार प्रॉफिट शो कर रही है, लेकिन ये कंपनी तब भी डिविडेंड नहीं दे रही है। दोस्तों बहुत बढ़िया बात है कि कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल है, लगातार प्रॉफिट कर रही है, फिर भी डिविडेंड नहीं बांट रही है। तो इसका मतलब ये होता है कि दोस्तों वो कंपनी के ग्रोथ में उस पैसे को इन्वेस्ट कर रही है, तो बहुत बढ़िया है। जो स्टॉक मुझे अच्छा नहीं लग रहा है उसका एक रीजन है दोस्तों, प्रमोटर की होल्डिंग बहुत कम है, जो मात्र 1.25% के आसपास है। अब आप खुद विचार कर लीजिए कि आपको स्टॉक बाय करना है या नहीं करना है, ठीक है। इसी वजह से सिर्फ इसमें एक यही नेगेटिव पॉइंट है और स्टॉक पे कुछ नेगेटिव पॉइंट नहीं है, राइट। सिर्फ प्रमोटर की होल्डिंग कम है इस स्टॉक में, तो आप देख सकते हो, ठीक है। अब आगे लेके चलता हूँ स्टॉक के रिजल्ट की तरफ, तो मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये मैंने आपके क्वार्टरली रिजल्ट्स खोल रखे स्क्रीन में, आप दोस्तों देख सकते हो दिसंबर क्वार्टर में इस कंपनी को 49 लाख का प्रॉफिट हुआ है, आपके सामने है 49 लाख रुपए का। और दोस्तों देख सकते हो सितंबर क्वार्टर में इस कंपनी को जो प्रॉफिट था वो मात्र 28 लाख का था, ठीक है। तो लगातार कंपनी के प्रॉफिट बढ़ रहे हैं, राइट। सितंबर में 28 का था, दिसंबर में 49 लाख का प्रॉफिट इसको हुआ है और जून में इसको 62 लाख का प्रॉफिट हुआ था। तो मतलब कंपनी प्रॉफिटेबल है, क्वार्टरली बेसिस में कंपनी प्रॉफिट दे रही है। आपको एक फैक्ट की बात बताना चाहूँगा, बहुत सारे लोग ना T T M L, Vikas Multicorp, 3i Infotech, rattan power India, इन सभी स्टॉक के पीछे पड़े रहते हैं। अगर आप ध्यान से जाके चेक करोगे ना, वो कंपनी अभी तक एक क्वार्टर में प्रॉफिट नहीं दे पाई है और आप उन कंपनी के पीछे पड़े हो जो लगातार लॉस मेकिंग कंपनी है। बात समझ रहे हो? आपको ऐसी कंपनी ढूंढनी है जो लॉस मेकिंग नहीं है, प्रॉफिटेबल कंपनी है और जो डेट फ्री है, जो लगातार प्रॉफिट दे रही है। और डेफिनेटली अगर थोड़ा भी प्रॉफिट में जंप आता है ना, तो भाई ये रॉकेट हो जाएगी, रॉकेट आपको मिलेगा नहीं फिर ये स्टॉक। फिर बाद में जो आप टी टी एम एल जैसे स्टॉक को पकड़ के बैठे रहते हो ना पंद्रह रुपये सोलह रुपये के प्राइस में, यही जो पेनी स्टॉक्स होते हैं जो बाद में पंद्रह रुपये बीस रुपये पच्चीस रुपये तीस रुपये ट्रेड करते हैं। क्यों? अरे शुरू से उनके बुक्स में प्रॉफिट होता है, बट थोड़ा सा ना मैनेजमेंट की कमी के कारण स्टॉक ऊपर नहीं बढ़ पाता है, समझ पा रहे हो? तो भाई डेफिनेटली स्टॉक को आपको होल्ड करके चलना चाहिए अगर आपको स्टॉक के कल मिलता है, ठीक है। मैं तो डेफिनेटली स्टॉक को बाय करूंगा, आज रात को एक बिट डाल के छोड़ दूंगा, अगर मुझे मिला तो बहुत बढ़िया, नहीं मिला तो तब भी मैं स्टॉक को मैं रडार में रखूंगा और देखता रहूंगा कि ये कब स्टॉक नीचे की तरफ आता है। जब ये स्टॉक नीचे की तरफ आएगा तो मैं अपॉर्चुनिटी लेके स्टॉक में एंट्री करूंगा फुल पावर से। अब दोस्तों देख लेते हैं इसके profit and loss yearly basis में। दोस्तों आपको देखने को मिल सकता है कंपनी मार्च 2013 से लेके 2020 तक लगातार कंपनी प्रॉफिटेबल है ईयरली बेसिस में। देख सकते हो कंपनी हमेशा प्रॉफिट दे रही है। तो दोस्तों सोचो यार, ऐसी कोई कंपनी है जो ईयरली बेसिस में प्रॉफिटेबल हो? नाम गिराओ मुझे जो, और वो company below one rupees trade कर रही हो, नाम गिराओ। कोई कंपनी आपको शायद ना देखने को मिले, लेकिन ये कंपनी भाई एक रुपये के नीचे भी ट्रेड कर रही है और आपको प्रॉफिट भी दे रही है बुक्स में। तो भाई और क्या चाहिए? लॉन्ग टर्म में हमें ऐसे पेनी स्टॉक ही ढूंढने होते हैं जो बुक्स में प्रॉफिट दे रही हो, उन्हीं स्टॉक की वैल्यू आगे बढ़ती है। बात को समझो भाई, डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रखो, आपको एक अच्छी रिटर्न ये देके जा सकता है। और मैं क्या बोलूँ यार, सब कुछ स्टॉक ने बोल दिया है कि मैं रॉकेट होने वाला हूँ। अगर मैं बात करता हूँ इस पेनी स्टॉक के पीयर कंपैरिजन के, दोस्तों देख सकते हो कि बड़े बड़ी कैटेगरी का स्टॉक है, मतलब फाइनेंस एंड इन्वेस्टमेंट का काम करता है, बजाज फाइनेंस जैसे कंपनी की कैटेगरी में फॉल होता है। दोस्तों ये मैंने चार्ट खोला हुआ है, ठीक है, मैं आपको जीरोधा का चार्ट पे दिखाऊंगा कि हमें एंट्री और टारगेट क्या लगाना है। पहले आप इस चार्ट से समझिए कि मैं आपको क्या समझाना चाहता हूँ। दोस्तों इस चार्ट से आपको मैं ये समझाना चाहता हूँ, अगर आप ध्यान से देखेंगे दोस्तों तो ये स्टॉक ने फर्स्ट टाइम इतना लो टेस्ट नहीं किया है। 2012-2013 के आसपास स्टॉक ने 50 पैसे का लो लगाया था और वहाँ से स्टॉक ऑलमोस्ट सत्तर रुपये का हाई लगा के नीचे दोबारा गिर गया। तो बात को समझिए दोस्तों, और ये जो हाई इसने बनाया था इस समय के दौरान, इस पीरियड के दौरान, इस समय इसके प्रॉफिट आए थे। मैंने अभी आपको दिखाया था ना 2013, 14, 15 में इसने ईयरली बेसिस में प्रॉफिट किया था। तो यही वो प्रॉफिट का नतीजा था जिस वजह से स्टॉक का प्राइस एक रुपये से सत्तर रुपये तक चला गया था। तो दोस्तों अब सेम पैटर्न ये दोबारा बन रहा है और ये स्टॉक दोबारा से उसी प्राइस के आसपास ट्रेड कर रहा है, सत्तर पैसे और पचास पैसे के आसपास। तो डेफिनेटली आपको इस स्टॉक को इस प्राइस के आसपास डेफिनेटली बाय करके चलना चाहिए, इस रेंज के आसपास। और मजे वाली दोस्तों बात यह है कि कंपनी इस बार प्रॉफिट में आ रही है और कंपनी प्रॉफिट शो कर रही है लगातार, जैसे 2013, 14, 15 के आसपास किया था जब यहाँ ये स्टॉक रॉकेट होने वाला था। तो डेफिनेटली स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। तो मुझे लगता है डेफिनेटली यहाँ से रॉकेट हो सकता है और आराम से आपको पाँच रुपये दस रुपये के टारगेट दिखा सकता है। मैं नहीं कह रहा कि आप सत्तर रुपये के टारगेट के लिए वेट करो, लेकिन हाँ पाँच रुपये के टारगेट के लिए डेफिनेटली हम इसमें वेट कर सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक का मैंने वॉल्यूम चार्ट और चार्ट खोला हुआ है जीरोधा में। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया वीडियो के शुरू में इकहत्तर पैसे का इसका रजिस्टेंस है। डेफिनेटली जब इकहत्तर पैसे के ऊपर ये क्लोज करेगा तो आपको आसानी से दो रुपये और पाँच रुपये के टारगेट दिखा देगा। और दोस्तों बाय करने का दूसरा रीजन इस पेनी स्टॉक को ये है दोस्तों, अगर आप ध्यान से इसका वॉल्यूम देखोगे तो वॉल्यूम में लगातार एक ग्रोथ नजर आ रही है, राइट। आपका प्राइस देख सकते हो, प्राइस एकदम प्राइस जो है एकदम स्टेबल है, स्टैग्नेंट हो रखा है, लेकिन जो वॉल्यूम वो लगातार बढ़ रहा है। तो एक ये रीजन हो सकता है स्टॉक को बाय करने का और अपने पोर्टफोलियो में डालने का। तो डेफिनेटली स्टॉक को आप और डेफिनेटली इस पेनी स्टॉक को आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कीजिए, ये आपको एक अच्छी रिटर्न देके जा सकता है। करंट मार्केट प्राइस का चल रहा है छप्पन पैसे के आसपास। अगर आपको छप्पन से साठ पैसे के बीच में स्टॉक कभी भी मिलता है, मात्र छप्पन से सात पैसे के बीच में कभी भी मिलता है, तो आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। अगर स्टॉक आपको साठ पैसे के ऊपर मिलता है तो भाई वहाँ पर रिस्क ज़्यादा हो सकता है, तो आप वो खुद देख लेना, ठीक है। तो भाई इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करना चाहूँगा और आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा, अगर वीडियो यहाँ तक देखा है तो भाई लाइक करना, शेयर करना, शेयर कहाँ करोगे फेसबुक, टेलीग्राम, ट्विटर, और इंस्टाग्राम जहाँ कर सकते हो वहाँ शेयर कर देना, क्योंकि आपके लिए ऐसे वीडियोस बनाता हूँ जो आपको बेनिफिट दे के जाते हैं। ठीक है, कमेंट करके बताओ वीडियो कैसा लगा, बेकार है तो बताओ, अच्छा है तो भी बताओ, और कुछ कुछ सुझाव है, टिप्पणी है स्टॉक के बारे में, या आपने स्टॉक को पहले से होल्ड करा हुआ है ये भी बताओ मुझे।